नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर ललित कुमार गंगेले और मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल के एक और वीडियो में। और जो आज का वीडियो है ये एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम के बारे में है, जो है ailment from erupting wisdom teeth, मतलब अक्ल दाढ़ के उगने के वजह से कुछ आइलमेंट्स के बारे में बात करेंगे। आप में से ज़्यादातर लोग इसके बारे में जानते हैं, ज़्यादातर लोग आप लोग इसके बारे में इसकी दवा भी जानते हैं कि ये तो मैग्नीशिया कार्ब का केस है, इसमें डॉक्टर साहब क्या नया बताने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मैं आइलमेंट ऑफ विजडम टीथ के एक ऐसे आइलमेंट के बारे में बात करने वाला हूं जो अगर आपके सामने आया और अगर आपको ये वीडियो नहीं देखा है या आपने उतनी डेप्थ के अंदर रिपर्टरी और मटेरिया मेडिका की स्टडी नहीं की है, तो मैं पूरा चैलेंज करता हूं कि शायद आप उस प्रॉब्लम को नहीं सॉर्ट आउट कर पाएंगे। ठीक है, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं दोस्तों कि विजडम टीथ क्या होता है। ये छोटा सा एक रिमाइंडिंग सेक्शन है उन लोगों के लिए जो शायद इस बारे में नहीं जानते। wisdom teeth wisdom teeth का मतलब होता है अक्ल दाढ़, ठीक है ना। This is this is known as the wisdom teeth. हम जैसा कि जानते हैं ये हमारे दांतों का स्ट्रक्चर है। ये जो फ्रंट के जो टीथ हैं ये होते हैं इंसीजर्स, इसके बगल में जो होते हैं वो होते हैं कैनाइन, कैनाइन के पीछे प्री मोलर और सबसे लास्ट में होता है मोलर। ये चार प्रकार के दांत हमारे अंदर होते हैं, हमारे मुंह में होते हैं, ठीक है। अब ये जो टीथ होता है विजडम टीथ, ये जनरली एडल्टहुड के बाद आता है। इसका मोस्ट कॉमन एरा होता है जब ये इरप्ट होता है, ये होता है पच्चीस से पैंतीस चालीस साल के बीच में कभी भी ये आ सकता है। और हमारी बदकिस्मती है कि टोटल चार होते हैं विजडम टीथ, एक लास्ट में नीचे की तरफ, एक ऊपर की तरफ राइट साइड में, और सेम लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ एक और ऊपर की तरफ एक। अब ये हम सब जानते हैं कि भाई ये जब इरप्ट होगा तो ये हमको तकलीफ देगा, ठीक है। ये एक्सरे पे कैसा दिखता है, एक्सरे पे ऐसा दिखता है। दोस्तों विजडम टीथ के इरप्शन की जो तकलीफ होती है वो लिटरली इतनी ज़्यादा होती है, ये लास्ट में विजडम टीथ है, कि कई बार उसको बेचारे को उगने के पहले ही पेशेंट को उसका रूट कैनाल कराना पड़ जाता है। आप समझ रहे हैं। तो अब हम आते हैं उस मेन मुद्दे पे जिसके लिए ये लुब्बे लुबाब वीडियो का, कि हम ये वीडियो क्यों बना रहे हैं। ऐसा क्या होता है विजडम टीथ में जो डॉक्टर साहब नया बताएंगे आप सबको, जो आपको शायद नहीं पता। दोस्तों that is the ulceration associated with wisdom teeth ailment. मेरी बात समझिए, मैं समझाता हूँ। And U L C E R.
अब जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो wisdom teeth उगता है, या देखिए मैंने क्या यहाँ पे टाइप करा, wisdom teeth and ulcer, ulcer की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे। यहाँ पे होता क्या है कि wisdom teeth सबसे लास्ट में उग रहा होता है, अब इस स्लाइड में आप देखेंगे। अब जब ये उग रहा होता है तो वहां पे बेसिकली एक कॉम्पैक्ट जगह है, वहां पे ऐसी कोई खाली जगह नहीं है कि एक बेडरूम हॉल किचन का खाली स्पेस पड़ा है कि भाई ये उग जाएगा कोई दिक्कत नहीं करेगा। ये दिक्कत क्या करता है कि जब ये उगरा होता है तो वहां की जो चीक होता है जो उससे कॉम्पैक्टली टच में रहता है, तो इसके इरप्शन के कारण जो छोटू सा दांत निकलता है, अब ये देख रहे होंगे ये दांत निकल रहा है यहाँ पे, ये जो है ये दांत है, और ये जो जैक्ड एरिया है, जो उठा हुआ एरिया है, that is the aphthae और ulcer which has been created due to this wisdom teeth. और कई केस में पेशेंट बताता है, बोले सर ये अल्सर जब तक नहीं था तब तक तो मैंने दांत की तकलीफ झेल ली, अब तो दांत की तकलीफ समझ में ही नहीं आ रही है, जो परेशानी हो रही है इस अल्सर से हो रही है। सबसे पहली मानसिक परेशानी, पेशेंट वहां पे बैठे बैठे जीभ लगाता रहता है और फिर वो उसको डर लगता है कि यार कहीं कैंसर तो नहीं हो गया मेरे को, क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग सर्वगुण संपन्न है, कोई स्मोकिंग कर रहा है, कोई ड्रिंक कर रहा है, कोई तम्बाकू खा रहा है, पान मसाला खा रहा है। तो अब आदमी को ये मतलब आदमी देखिए, आदमी जागरूक तो हो गया पर सुधरने को तैयार नहीं है। जब भी मुंह में छाला होगा और गुटखा खाता है तो उसको मतलब लगेगा जरूर कि ये फटेगी, बोले यार मेरे को कहीं कैंसर तो नहीं हो गया। वो सेम चीज यहाँ होती है। अब ये जो wisdom teeth है ये एक आध हफ्ते में नहीं निकलता, ये महीनों लगते हैं इसको इरप्ट होने में। तो उसकी वजह से अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि wisdom teeth निकल रहा है, gum that overlies the impacted wisdom tooth become the inflamed and swollen, इसको बोलते हैं पेरिकॉन्ड्राइटिस is present. और ये जो चीज होती है ये स्किन के ऊपर हमको दिखती है in the form of ulceration. Ulceration मतलब छाला। अब अगर आपने कोनियम जैसी दवा को बहुत अच्छे से पढ़ा है, ये देखिए इस तरह से उगता है, कई बार ये wisdom teeth बड़ा दूर उग रहा है, देखिए इसके दांत यहाँ खत्म हुए हैं, अब ये भाई यहाँ उग रहा है। तो उसकी वजह से होता क्या है कि जो ये जो चीज उड़ जाती है इसको कहते हैं अल्सर। और ये अल्सर बहुत तकलीफ देता है, मानसिक भी और शारीरिक भी। शारीरिक में आप खा नहीं पाएंगे, ये आपको पेन करेगा, तो पचास प्रकार की तकलीफ होगी, और मानसिक के अंदर भाई आपको एक कैंसर का डर लगेगा। अब ये होता क्यों है, इसको कहते हैं metaplasia. What is metaplasia? Metaplasia का मतलब होता है कि जब body for the purpose of adaptation, जब एक प्रकार का सेल दूसरे प्रकार के सेल में ट्रांसफॉर्म होता है तो उसको हम बोलते हैं मेटाप्लेसिया। ये एक नेचुरल फिनोमिना है कि अपने सराउंडिंग एनवायरनमेंट से एडजस्टमेंट के लिए बॉडी करती है। अब यहाँ पे यही हुआ कि भाई वो जो उग रहा था उसने इतना प्रेशर डाला प्रेशर डाला कि वहाँ पे एप्थे या अल्सर बन गया। और कोनियम जैसी दवा अगर आपने ढंग से पढ़ी है तो कोनियम के अंदर बताया गया है कि एक्सटर्नल आर्टिफिशियल प्रेशर की वजह से पेशेंट को कैंसर बताया गया कोनियम में।
जो ब्रेसेस होते हैं, ब्रेसेस के कारण से चीक के ऊपर कैंसर बताया गया है कोनियम में। कोनियम के अंदर कोई ब्लंट इंजुरी पेशेंट को लगी मान लो, तो वो इंजुरी की साइड पे फ्यूचर में कैंसर बताया गया है। ये बहुत अच्छे से पढ़ लेना कहीं जाके कोनियम के अंदर कि कोनियम का जो कैंसर होता है वो कहीं ना कहीं एक्सटर्नल प्रेशर के जवाब में होता है। तो अगर दुर्भाग्यवश ये पेशेंट जो है, अगर ये कोनियम के सेक्टर का हुआ तो maybe he can develop the cancer of cheek. आई मेरी बात समझ में? तो आप सब जानते हैं कि मैग्नीशिया कार्ब जो है वो इसकी एक दवा है, वो बहुत अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन टू you all. पर आपको शायद ये नहीं पता होगा कि ये जो अल्सरेशन है इस पर कौन सी दो दवाएं काम करती हैं, और मैं वो सीधे सीधे बताता हूं आपको। पहली दवा बोरेक्स, आइलमेंट ऑफ, अब बोरेक्स हम कैसे निकालेंगे भाई? कंप्लीट डायनेमिक्स जिसके ऊपर वीडियो पड़ा है मेरे चैनल के ऊपर, जो एक रिपर्टरी है, बस वहां पे जाके आपको टाइम करना है, ailment from from the wisdom teeth. अब ailment ailment from the wisdom teeth हम जब डालेंगे तो हमारे भेजा भेजे में ही रहेगा कि यार अभी खुलेगा ही और ये मैक कार्ब बताएगा आपको। मैक कार्ब नहीं देखनी, मैक कार्ब तो दुनिया जानती है, मैग्नीशिया कार्ब तो फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर का लड़का भी जानता है जो बी एच एम एस कर रहा है, he is not yet become the doctor. वहां पे दो दवाएं आपको और दिखेंगी जो कि है बोरेक्स और एसिड नाइट्रिक। तो पहली दवा है बोरेक्स, बोरेक्स थर्टी पोटेंसी, चार चार गोली दिन भर में तीन बार, प्लस नाइट्रिक एसिड दो सौ, चार चार गोली दिन भर में तीन बार। और जैसा कि मैं बता चुका हूं, क्योंकि विजडम टीथ उग रहा है तो आपको मैग्नीशिया कार्ब लेनी ही है, वो भी थर्टी पोटेंसी में चार चार गोली दिन भर में तीन बार। और मैं चैलेंज कर रहा हूं कि साथ में ये तीनों गोलियां टी डी एस चार चार गोली दिन भर में तीन बार आप अपने पेशेंट को दीजिए जिसके अंदर विजडम टीथ से सारे फसाद पैदा हो रहे हैं, या फिर आप खुद ले सकते हैं अगर आप एक आम सिविलियन हैं। पर आपको ये दवा मेरे कहने से नहीं लेनी है, आपको अपने रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर, अपने होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह के बाद लेनी है। और मैं चैलेंज करता हूं कि चार से पाँच दिन में your disease will be entirely gone. आपको आपका जो दांत है वो भी आपको तकलीफ देना बंद कर देगा और over the period of one one week आप देखेंगे आपका जो अल्सर है वो भी सबसाइड होना चालू कर देगा और आपकी सारी टेंशन और परेशानी ख़त्म। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होती है। नमस्कार।